कैसे मनाऊं चॉकलेट डे? वो तो गुटका खाती है 2021 में मैंने दुनिया देख ली, अब 2022 में भैरचो दुनिया देखेगी वो गुटका जुगाड कर लिया है, वो का लेट आप टैंशन ना लेना, मैं लेका हैं आपके लिए फिलेवर चोकलेट अब अब दूना लड़कियों को कैसे इंप्रेस करते हैं? उनकी इज़त किया कर लड़कियों से आप करके बात किया कर ओ, कितनी चूतिया हो आप, माई डियर बेस्टी मेभी, आज रोज दे है, क्या तो मजे रोज दोगी? रोज दोगी, फिर तुम्हे भी रोज देना पड़ेगा ठीक है, मैं खरिट के लाता हम एक रोज उस वाले रोज की बात कर रहे थी सुनना, 14 फरवरी आने वाला है, कोई ना कोई लड़का मुझे फूल तो देगा ही अबे, तुझे कोई लड़का फूल क्या, पत्ती भी नहीं देगा माई डियर एक्स, ठंड हो रही है, वापस आजाना यार सोचा वैलेंटाइन डे आ रहा है, तो मैं भी किसी लड़की से बात करूँ, गल्फ्रेंड बनाने के लिए तो मैंने बात करी एक से, और गाईज, अब मेरी एक और बेहन है निब्बे इस तरह से खुश कर रहे हैं अपनी वाली को, खुद का रिचार्ज करवाया है नहीं साथ दिन से, और उससे कह रहे हैं दिल और जिगर दोनों रखता हूँ मेरी जान, इसलिए ना दोस्तों की कमी है, ना दुश्मनों की ये बंदा बस खुदा के सामने जुकता है, और बागे तू आजमा के देख लिए है जोड़िया आसमान से बनती है, तुम क्या आसमान से गिर के मर गई? छोटे कौन किस पे भारी है ये तो वक्त बताएगा, और सुना है तेरी अकड में बहुत गर्मी है, तोड़ने में मुझे भी बहुत मज़ा आएगा मुझे लगता इस वेलेंटाइन, मेरे उपर भी एक फिल्म बनेगी, एक था सिंगल मेरे बाद अगर हक की है तो छीन लूँगा, और अगर डर की है, तो छीत लूँगा, खतम मेरी मम्मी के हिजाब से, अगर मुझे जुखाम भी हो जाए, तो इसमें मेरे फोन की गलती है हम भी शरीफों में आते हैं मेरी जान, अगर कोई उंगली ना करे, तो मैं अब ट्रस्ट नहीं करता किसी पे, क्योंकि तोड़ देते हैं सब, और कहते तो हैं नहीं छोड़ेंगे, पर छोड़ देते हैं सब, नो ट्रस्ट आज प्रिपोज डेहा, कोई तो प्रिपोज कर दो, अपने बाप की कसम खारी, ज्यादा खर्चा नहीं करवाऊंगी क्या सोचेरे तेरी मानना पड़ेगा मेरी समझ से बार है, मेरे अंदर का शक्स बेबी, वैलेंटाइनस्टी आ रहा है, तो मुझे नो वैलेंटाइनस्टी गिफ चाहिए अरे बेबी, क्या चाहिए तुमें? मुझे नो BMW कार चाहिए वो तो नहीं दे पाएंगे, कुछ और मांग लो तो आपका जो दोस के पास BMW कार है ना, और करना मरे दे दीजी हमको तुम चार लोग गिनाते हो जो मोहबत में आबाद हुए है मैं हजार गिना सकता हूँ, जो मोहबत में बरबाद हुए है क्या? तुम मुझे इग्नॉर करोगे और मुझे फर्क पड़ेगा? उफ! तुम और तुम्हारे सस्ते नशे देख तो कैसा लग रहा हूँ मैं चश्मे में चूतिया दिख रहा है मैं सच में तेरी तेरा दिख रहा हूँ बड़े हरामी हो बड़ा मेरे होसलों से निकलता मेरी मंजिल का रास्ता है अजी मेरे होसलों से निकलता मेरी मंजिल का रास्ता है दिल के काले है साले जो कुछ हमारे घर पले हैं और बच के रहना पड़ता है क्योंकि लाले वैंसे तो मुझे जिन्दगी में बहुत गम मिले पर तब से सिर्फ खुशे मिल रही है जब से मुझे मैंने सुना है तू आज कल बराबरी करने की सोच रहा है चले बटे लगा जूर बेबी तुमने तुम्हारे पापा को बताया कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ हाँ बताया पर उन्हें तो पहले से ही बता था अच्छा वो केसे वो बोले दुनिया में चूतियों की कमी थोड़ी ना है ये बड़ी अच्छी बालती है समझ रहो मेरे बाबू, मेरे शोना, मेरे मोना क्या में शादी करोगे और तुम परपोस्स कररी हूं और पर गुल ले रही हो एUST हराम या जिस उम्बह में लोग अपने बाबू शोना को समह लने की बाते क्या करते है बस उम्मरों में अपने घर की जिम्मेदारियां समालने वाले जिन्दगी में कभी मात नी खाते ख्वाबों को सर से उतारूंगा नहीं उम्मीदों को अपनी में मारूंगा नहीं मन्जिल मिले या ना मिले ये बाद की बात है जब तक है सांसे में हारूंगा नहीं सिंगल रहने का अलगी मज़ा है हाथ में दर्द होगा पर दिल में नहीं तुम सिंगल लेओ की लाइस कितनी बारिंग होती है बे ना कोई इश्क ना कोई गन देखो कितने खुशने सी बें अरे सायरी के सौक ने इतना तो काम कर दिया जिस एरिये में हमें जानता ना था कोई वहाँ भी बदनाम कर दिया क्यों भड़ोसा करते हो गैरों पर जब चलना है अपने पैरों पर जब तक मैं सिंगल हूँ वो मेरी है ये भी मेरी है अर्थ तो क्या वीडियो देख रही है तू भी मेरी है जिदर तेरी पैजान अना छोटे उदर मेरा नाम ही काफी है हम भी दो चहरे रखते है अच्छे के लिए अच्छे बुरे के लिए बुरे और गर्ल्फ्रेंड तो होगी ना तुमारी क्यों इतना स्मार्ट दिखता हो के मैं अरे नहीं पागल मैंने सुना है कि चूतिया लड़कों की जल्दी से गर्ल्फ्रेंड बन जाती है जिंदगी से एक सबक मिला है अकर में रहो लोग औकात में रहेंगे बेटा तु मेरे खामोसी पे मजज़ा अकसर राक के नीचे आग दफन होती है अगर हाथ लगाएगा तो जल जाएगा